आज की इस वीडियो में हम Rural Livelihoods के एक्स्ट्रा क्वेश्चन डिस्कस करने जा रहे हैं। आप जानते हो कि लाइवलीहुड का मतलब होता है जीविका, यानी कि रोजी रोटी कमाने का जरिया, और रूरल का मतलब होता है विलेज से जुड़े हुए। तो जो विलेज पीपल होते हैं वो अपने लाइवलीहुड को कैसे कमाते हैं? ज़्यादातर तो मेन काम एग्रीकल्चर होता है, लेकिन सबके पास तो लैंड नहीं होती, कुछ के पास तो बिल्कुल नहीं होती, कुछ के पास थोड़ी होती है, कुछ के पास बहुत ज़्यादा होती है, और कुछ दूसरे काम भी करते हैं। तो क्या-क्या काम करते हैं, क्या प्रॉब्लम फेस करते हैं, कैसे उन्हें सॉल्व करते हैं, ये सब आप इस लेसन में जानने वाले हैं। हमने क्वेश्चन आंसर ही लिए हैं मेनली, ताकि क्वेश्चन आंसर में आपको पूरी चीज़ें समझाऊंगी मैं, बस वीडियो को आप एंड तक देखिए। Question number one, where is Kalpattu village situated? सबसे पहली बात जो डिस्कस की गई है इस लेसन में वो है कलपट्टू विलेज की, जो कि तमिलनाडु में है। तो ये कहाँ है? Kalpattu village is situated close to the coast in Tamil Nadu. Coast तो आप जानते हैं ना, समुद्र के किनारे को कहते हैं, तो समुद्र के किनारे के नज़दीक है ये तमिलनाडु में। What work do the people of this village do? इस विलेज के लोग क्या करते हैं? वो बहुत सारे अलग-अलग तरीके के काम करते हैं, जिनमें से यहाँ लिखे हैं फार्मिंग, एग्रीकल्चर एक ही होता है, मेकिंग बास्केट, बास्केट बनाना, यूटेंसिल्स बर्तन बनाना, पोट्स बनाना, ब्रिक्स ईंटें और बुलक कार्ट्स यानी कि बैलगाड़ी बनाना। What are the main sources of livelihood of some families in the village? Village में कुछ फैमिलीज की लाइवलीहुड का मेन सोर्स क्या है? Some of the people rear, rear का मतलब पालते हैं, काउज पालते हैं, सेल मिल्क, मिल्क बेचते हैं, इधर टू the milk societies या तो मिल्क की सोसाइटीज़ को, जैसे अमूल मिल्क सोसाइटी है, और take milk to nearby town for selling, या पास के टाउन में बेचने के लिए चले जाते हैं। जैसे आपके शहर में भी बहुत सारे जो साइकिल पे, मोटरसाइकिल पे दूध बेचने आते हैं, वो आसपास के विलेजेस से आते हैं, ऐसे ही वहाँ जाते हैं। In coastal areas people are busy with fishing. जो कोस्टल एरिया है वहाँ का मेन काम होता है फिशिंग, क्योंकि वो लोग फिश खाते भी हैं तो पकड़ेगा भी कोई, तो कुछ लोग जो फिशरमैन होते हैं वो फिशिंग करते हैं। अब शॉर्ट क्वेश्चंस हैं। Which other work services do the people of the village provide? Provide जो विलेज पीपल होते हैं वो किस तरह के काम करते हैं, किस तरह की सेवाएं देते हैं।
पीपल एंगेज इन सर्विसेज, जो काम सेवाएं देते हैं वो है ब्लैक स्मिथ, लोहार का काम करते हैं, नर्सेज, नर्स होती हैं, टीचर्स, वॉशरमैन, वीवर्स यानी कि जुलाहे जो कपड़ा बुनते हैं, बार्बर्स, नाई, साइकिल रिपेयर्स, साइकिल रिपेयर करने वाला, mechanics, some shopkeepers and traders, कुछ दुकानदार होते हैं और कुछ ट्रेडर होते हैं। तो सोचेंगे ट्रेडर क्या होता है? ट्रेडर वो लोग होते हैं जो किसी से बना बनाया सामान खरीदते हैं और दूसरों को बेच देते हैं, बस बीच में अपना कुछ पैसा प्रॉफिट बचा लेते हैं, वो कहलाते हैं traders. What types of shoes are located in the main market, main street, which looks alike? Main market में कौन सी ऐसी शॉप है जो एक जैसी दिखती हैं? Tea shops, grocery shops, barber shops. Grocery होता है जहाँ पे आटा वगैरह दाल वगैरह मिलती है, वो ग्रोसरी शॉप होती है। जहाँ वेजिटेबल मिलती है वो भी ग्रोसरी शॉप होती है, वो उसे ग्रीन ग्रोसरी शॉप कहते हैं। Cloth shop, tailor shop, fertilizer and seed shops, जो खाद और सीड बेचते हैं। How many tea shops are there in the village? Village में कितनी टी शॉप्स हैं? What do they sell? वो क्या बेचती हैं? फोर टी शॉप्स हैं वहाँ पर। एक um, बेचते हैं टिफ़िन जिसमें इडली, डोसा, उपमा, और स्नैक्स बेचते हैं इवनिंग में वड़ाई, बोंडा और Mysore pak. Describe other shops of the village in Kalp village Kalpattu. Village Kalpattu की दूसरी शॉप्स के बारे में बताइए। जो दूसरी शॉप्स हैं वो किसकी हैं? ब्लैक स्मिथ की। He lives with his family, वो जो वो अपनी फैमिली के साथ ही रहता है। His house acts as workshop too, उसके घर में उसकी वर्कशॉप है, यानी कि जहाँ पे वो काम करता है। Next to the blacksmith there is cycle hire and repair shop. Blacksmith के पास में ही साइकिल से जहाँ पे आप उधार ले सकते हैं, किराए पे ले सकते हैं, और वो साइकिल रिपेयर भी करता है, ये शॉप है। फिर अब वाशरमैन की शॉप जो दो फैमिली चलाती हैं। Some people go to nearby town, कुछ लोग पास के टाउन में भी जाते हैं, to work in construction work, वो कंस्ट्रक्शन वर्क में कंट्रीब्यूट करते हैं, यानी कि मकान वगैरह बनाने का काम। Some work as lorry drivers, कुछ लोरी ड्राइवर के रूप में भी काम करते हैं। Write some sentences on the work of agriculture. Agriculture के बारे में कुछ सेंटेंसेस राइट करने हैं। Agriculture is the main work of the village people. जैसा मैंने बताया कि एग्रीकल्चर गांव के लोगों का मेन काम होता है। Paddy is the main crop. Paddy धान को कहते हैं, धान में से, पैडी में से निकलता है राइस। आप ये नहीं कहते कि राइस की खेती होती है, पैडी ग्रो की जाती है। ये मेन क्रॉप होती है जो कि इरिगेटेड फील्ड्स में, जहाँ पे काफ़ी सारे पानी की जरूरत होती है, उसमें उगाया जाता है।
अदर क्रॉप्स आर कॉटन, दूसरी क्रॉप्स होती हैं कॉटन यानी कि कपास जिससे रुई बनती है, शुगर केन गन्ना, प्लांटेन बनाना, ये बनाना यानी कि केला। Some coconut groves are there, कुछ कोकोनट के ग्रूव्स कहते हैं जब बहुत सारे ट्रीज एक साथ होते हैं उसे ग्रूव्स कहते हैं। There are several mango orchards, और मैंगो के बगीचे भी हैं वहाँ पर। Why had Tulasi and Raman to sell their cow? जो तुलसी और रमन को अपनी काउ क्यों बेचनी पड़ी? Tulasi and Raman had school going daughters. Tulasi और रमन की स्कूल जाने वाली बेटियां थी, वो हस्बैंड वाइफ है। They lived with them with joy, वो उनके खुशी से रह रहे थे। One of the daughters fell ill last year, पिछले साल एक बेटी बीमार पड़ गई। She was taken to the hospital for treatment, treatment के लिए उसे हॉस्पिटल ले गए। They borrowed money from Ramalingam for a treatment, उसके ट्रीटमेंट के लिए उन्हें रामालिंगम से पैसा उधार लेना पड़ा। They had to sell their cow for payment of loan. Loan के पेमेंट के जो उन्होंने लोन लिया था उसके पेमेंट के लिए उन्हें अपनी काउ बेचनी पड़ी। They had borrowed from the Ramalingam, यानी कि वो पैसा जो उन्होंने रामलिंगम से लिया था। Why do the people in rural area spend time doing non earning works? जो रूरल एरियाज में गरीब लोग होते हैं वो नॉन अर्निंग काम करने में टाइम उन्हें क्यों बताना पड़ता है? The poor in the village और rural areas do not earn much money. जो गांव के गरीब लोग होते हैं वो ज़्यादा पैसा नहीं कमा पाते। To make their both ends, to meet their both ends, to meet their both ends idiom होता है, इसका मतलब तो गुजारा चलाना। टू सर्वाइव या जिंदा रहने के लिए with the little money they earn, जो पैसा थोड़ा बहुत कमाते हैं उससे उनका गुजारा नहीं चलता, वो जिंदा नहीं रह सकते। They spend a lot of time on collecting firewood, इसलिए वो अपना काफ़ी समय ईंधन इकट्ठा करने में, आप देखते भी होंगे कभी कभी जो लोग होते हैं छोटे डंडियों का बंडल सिर पे रख के आते हैं, वो फॉरेस्ट से इकट्ठा करके लाते हैं, वहाँ पैसा नहीं देना पड़ता, नीचे गिर के जो खुद ही टूट के गिर जाते हैं उन्हें इकट्ठा करके लाते हैं बस। Fetching water from distant borewell, दूर के बोरवेल से पानी लाते हैं, फेचिंग का मतलब लाना। ग्रेजिंग देयर कैटल, और अपने जानवरों को चराते हैं। These activities also save their money, से उनका पैसा बच जाता है। And fulfil their several needs, और इससे उनकी जरूरत भी पूरी हो जाती है। Describe the life of the landless और agriculture labours in rural areas. Rural areas में बिना ज़मीन वाले लोग होते हैं तो वो लेबर का काम करते हैं, उनके लाइफ के बारे में बताइए।
Nearly sixty six point sixty seven percent of the population in rural areas is agriculture labours. यानी कि हंड्रेड में से सिक्सटी सिक्स लोग या सिक्सटी सेवन भी हो सकते हैं, वो खेती में मजदूरी का काम करते हैं। Some of them have their own small plots of land. कुछ के लैंड तो है लेकिन बहुत कम है। Which can not give them enough to earn their livelihood, जिससे कि उन्हें काफ़ी पैसा नहीं मिल पाता कि वो अपनी सारी ज़रूरत पूरी कर सकें। Most of them are landless, लेकिन ज़्यादातर तो लैंडलेस है, ज़मीन है ही नहीं। They have to go to distant places to find work, काम ढूंढने के लिए दूर दूर जाना पड़ता है। This travel is called migration, और इस एक जगह से दूसरी जगह जाने को कहते हैं माइग्रेशन। जैसे हम उत्तराखंड की बात करें, यहाँ बहुत सारे लोग बिहार से आते हैं, यूपी से आते हैं। जो यूपी में रहते हैं वहाँ बिहार से, उत्तराखंड से जाते होंगे। तो ऐसे एक जगह से दूसरी जगह लोग जाते हैं। Discuss the life of fishing communities during the period of four months of the monsoon. जब मानसून के फोर मंथ्स होते हैं तो जो फिशिंग करती हैं उनके लाइफ के बारे में बताइए। जो कम्युनिटीज़ फिशिंग के काम में लगी रहती हैं उनका कैसे गुजारा चलता है, क्योंकि उस समय फिश नहीं पकड़ सकते। Four months of the monsoon are those months, ये फोर मंथ्स वो होते हैं when fisherman do not go to sea for fishing, जब फिशरमैन फिशिंग के लिए सी में नहीं जाते। As it is a breeding season for fish, क्योंकि ये फिश के पैदा होने का टाइम होता है। During this period the fisherman survive by borrowing money from the traders. तो लोग जिंदा कैसे रहते हैं फिशरमैन, उन्हें ट्रेडर से पैसा उधार लेना पड़ता है। ड्यूरिंग फिश कैच पीरियड, और जब वो उनके फिश पकड़ने का टाइम होता है, they have to sell their fish to the trader, उन्हें अपनी फिश फिर ट्रेडर को ही बेचनी पड़ती है, चाहे वो कम पैसे मिले या ज़्यादा मिले। And can not auction the fish in open market, वो ओपन मार्केट में अपनी फिश ऑक्शन नहीं कर सकते। ऑक्शन का मतलब ही बेचना होता है, सेल का मतलब ही बेचना होता है, तरीके में फ़र्क होता है। ऑक्शन में क्या होता है कि आपने मूवीज़ में देखा होगा कि कोई चीज़ बेचना चाहते हैं तो कोई उस चीज़ के हंड्रेड रुपीज़ लगाता है, दूसरा कहेगा नहीं नहीं मैं इसके टू हंड्रेड दूंगा, और कोई कहेगा नहीं नहीं मैं इसके फाइव हंड्रेड दूंगा, तो कॉस्ट जो पैसा है वो बढ़ता जा रहा है। तो ये कहलाती है ऑक्शन। तो फिश की ऑक्शन होती है, लेकिन इन्हें ट्रेडर को ही बेचना पड़ता है, तो वो ऑक्शन नहीं कर सकते। ट्रेडर ने कहा कि मैं फाइव रुपीज़ में लूँगा, तो फाइव में ही देनी पड़ेगी, क्योंकि वो उससे पहले ही पैसा उधार ले चुके हैं। This lean period is very difficult period for the fisherman. Lean period इसी पीरियड को कहते हैं, मानसून पीरियड को, जब फिश नहीं कैच कर सकते, तो ये उनके लिए बड़ा डिफिकल्ट टाइम होता है।
अब लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन देखते हैं। What are the problems of small farmers in rural areas according to Shekhar? Shekhar के अनुसार रूरल एरिया में जो स्मॉल फार्मर्स होते हैं, यानी कि जिनकी लैंड कम होती है, उनकी क्या प्रॉब्लम्स होती हैं? According to Shekhar, the problems of small farmers in rural areas are enumerated as under. Are enumerated का मतलब है बताई गई हैं। Are given भी लिख सकते हैं आप, इसकी जगह नीचे दी गई हैं। The farmers family does the whole work from sowing to harvesting of crops. जो फार्मर की फैमिली होती है सारे काम वो खुद ही करते हैं। सोइंग बीज बोने से लेकर फसल की कटाई तक। हार्वेस्टिंग का मतलब होता है cutting the crops. They have to take the produce to their house. फिर वो जो पैदावार होती है उसे अपने घर ले जाते हैं। They have to sell the produce first to the money lender. पहले तो उन्हें अपना प्रोड्यूस मनी लेंडर को बेचना होता है बड़े कम कीमत पर, जो कि मार्केट प्राइस से कम होता है, क्योंकि मनी लेंडर से उन्होंने पैसा उधार लिया था। The remaining, remaining का मतलब बचा हुआ, बची हुई पैदावार is enough for only two month, वो केवल दो महीने चलती है। They have to work as labourer for earning money for more four months. और चार महीने तक उन्हें पैसा कमाने के लिए लेबर के रूप में काम करना होता है। They may work in rice mill, या तो राइस मिल में काम करते हैं और या फिर दूसरी जगह पर काम करते हैं। They also rear cattle for milk to be sold in the market to earn money. पैसा कमाने के लिए वो कैटल भी पालते हैं ताकि उसका दूध मार्केट में बेच सकें। Why do farming communities commit suicide in some areas? Suicide होता है मर्डर ऑफ सेल्फ, खुद को मार लेना, किलिंग सेल्फ। कुछ एरियाज में जो फार्मिंग कम्युनिटीज होती हैं वो अपने आप को क्यों ख़त्म कर लेती हैं, क्यों मार लेती हैं, क्यों सुसाइड करती हैं? तो उसके रीजन यहाँ पे दिए हैं। Number one, farmers very often take loan from money lenders. Farmers अक्सर ही मनी लेंडर से लोन लेते हैं। फॉर परचेज ऑफ सीड, काहे के लिए? सीड्स, फर्टिलाइजर्स, पेस्टिसाइड्स, यानी कि जो कीड़ों को मारने की दवाई होती है उसको खरीदने के लिए पैसा लेते हैं। Sometime seeds are not good, कभी कभी क्या होता है सीड्स अच्छी क्वालिटी के नहीं होते। While on the other occasions, और कभी कभी पेस्ट डैमेज क्रॉप्स, जो पेस्ट होते हैं, कीड़े होते हैं, बीमारियां होती हैं पौधों की, वो क्रॉप्स को नष्ट कर देती हैं, जिससे ये क्रॉप फेल हो जाती है। Bad monsoon also damage crops, अगर मानसून खराब है यानी कि रेन ज़्यादा आई या रेन आई ही नहीं, दोनों हालत में क्रॉप खराब हो जाती है, डैमेज हो जाती है। The farmers have to borrow more money for their daily needs. Farmers को अपने डेली के नीड्स के लिए भी पैसा उधार लेना पड़ता है। Loan goes on mounting, mounting का मतलब बढ़ना, इंक्रीजिंग, लोन बढ़ता रहता है। And there is no way before the farmer to repay loan, और फिर लोन को रिपे करने के लिए, चुकाने के लिए फार्मर्स के पास कोई रास्ता ही नहीं होता है।
दे बिकम हेल्पलेस, मजबूर हो जाते हैं। And sometime they commit suicide, और कभी-कभी इसीलिए बेचारे सुसाइड भी कर लेते हैं। अब यहाँ पर टेरेस फार्मिंग के बारे में एक पैराग्राफ दिया है और उसमें से आपको क्वेश्चन आंसर भी बताने हैं। Terrace farming in Nagaland, this is a village called Sijami. Sijami नाम का विलेज है ये, which is in Phek district in Nagaland, जो कि नागालैंड के फेक डिस्ट्रिक्ट में है। The people of this village belong to Chakhesang, और इस विलेज के लोग चकेसेंग कम्युनिटी uh, के हैं। They do terrace cultivation, वो टेरेस कल्टीवेशन करते हैं। टेरेस कल्टीवेशन होता है ये, जिसमें कि ये टेरेस बनाई जाती है और तब खेती की जाती है। This mean that land on a hill slope is made into flat plots. जो हिल पर, ढलान पर लैंड होती है उसे पहले चपटा करते हैं, फ्लैट करते हैं, प्लॉट बनाते हैं उसके, and carved out on steps, और फिर उसकी सीढ़ियाँ बना लेते हैं। The sides of each plot are raised, जो हर प्लॉट की साइड होती है वो थोड़ा सा ऊपर उठाते हैं, in order to retain water, ताकि वहाँ पे वाटर रुक जाए, रिटेन हो जाए। This allows water to stand in the field, इससे पानी फील्ड में ठहर जाता है। Which is best for rice cultivation, और जो कि राइस की खेती के लिए तो बहुत अच्छा होता है। People of Sijami have their own individual fields. Sijami के लोगों के अपने अपने फील्ड हैं, but they also work collectively in each other field, लेकिन वो मिल के एक दूसरे के फील्ड में काम करते हैं। They form groups of six और एट, वो सिक्स या एट लोगों का ग्रुप बनाते हैं, and take an entire mountain side to clean the weeds on it, और सारे मिलके एक तरफ की जो माउंटेन की साइड होती है उसमें से वीड्स को क्लीन करते हैं। Each group eats together once their work for the day is over, और जब एक दिन का वर्क पूरा हो जाता है मिलके ईट करते हैं। This goes on for several days, कई दिनों तक ऐसे ही चलता रहता है, until the work is completed, जब तक कि वर्क पूरा नहीं हो जाता। Which village is refer to in the picture above, इस पिक्चर में कौन से विलेज का जिक्र है? वेयर is it located, कहाँ है ये? अब इस क्वेश्चन, ये क्वेश्चन के आंसर थे इसमें, तो इसमें आंसर यहाँ पर है Sijami in Phek district of Nagaland. इसमें नागालैंड की जो फेक डिस्ट्रिक्ट है उसके सिजामी नाम की जगह का जिक्र किया गया है। Which community do the villagers of this village belong to, कौन सी कम्युनिटी की हैं वो? तो इनकी कम्युनिटी है चैकसेंग। और नेक्स्ट क्वेश्चन है what type of farming do they practice, किस प्रकार की फार्मिंग करते हैं? वो है टेरेस कल्टीवेशन या terrace farming.
For what is this practice the best? ये प्रैक्टिस किस प्रकार की खेती के लिए, क्या बोने के लिए बेस्ट है? वो है राइस कल्टीवेशन या पैडी, दोनों में से कोई भी एक वर्ड यूज़ कर सकते हैं। Why do the people of Sijemi work collectively? Sijemi के लोग मिलके काम क्यों करते हैं? To carry out the farming activities, farming activities को पूरा करने के लिए। To clean the mountain side of the weeds, या माउंटेन साइड में से अनवांटेड प्लांट्स को रिमूव करने के लिए। Describe the life of fishing communities. Fishing communities के लाइफ को बताइए। तो fishing community live in their houses close to the sea. जो फिशिंग कम्युनिटी होती है वो सी के नज़दीक जो उनके घर होते हैं वहाँ रहते हैं। They have catamarans and nets lying around. उनके पास कैटामेरन्स होते हैं और नेट्स होते हैं और उनके आसपास ही होते हैं वो। The catamarans leave for sea at around two o'clock in the morning for fishing. Catamarans रात को दो बजे, यानी कि सुबह उसे कहेंगे, लेकिन रात होती है उस समय, सी पर फिशिंग के लिए जाते हैं। And return at seven o'clock with fish catch, और फिश कैच के साथ सेवन ओ क्लॉक पे लौट के आते हैं। Women gather to buy and sell fish. Women fish बेचने के लिए और खरीदने के लिए इकट्ठी होती हैं। The women keep some fish aside for their family, और वुमेन कुछ फिश अपनी फैमिली के लिए एक तरफ बचा के रखती हैं। The rest they sell and auction, बाकी को वो बेच देती हैं या फिर उसकी बाद नीलामी कर देती हैं। Money collected from auction is divided in shares equally among the fisher women. Fisherman, और जो फिशरमैन होते हैं जो कि उन्हें सी से पकड़ के लाते हैं, उनमें इक्वली बांट बांट लिया जाता है जो पैसा इकट्ठा होता है ऑक्शन से। One share more is given to the owner of the catamaran engine and net. जिसका कैटामेरन होता है, इंजन होता है, नेट होता है, उसे एक शेयर ज़्यादा दिया जाता है। Women who buy the catch, women जो कैच को खरीदती हैं, keep the catch in basket, उसे बास्केट में रखती हैं, यानी कि फिश, यहाँ कैच से मतलब है एक बार में पकड़ी गई fish. And go to the nearby villages for sale of the fish, और आसपास के गांव में भी फिश बेचने के लिए जाती हैं। Traders also buy fish from the auction. Traders भी ऑक्शन से फिश को खरीदते हैं। Point to sell fish in the market और फॉर एक्सपोर्ट, या तो उन्हें मार्केट में बेचने के लिए या एक्सपोर्ट करने के लिए। एक्सपोर्ट का मतलब होता है दूसरे कंट्री में भेजना। In the evening catamaran and nets are repaired by the menfolk. Menfolk का मतलब जो पुरुष लोग होते हैं वो नेट्स को और कैटामैरान को रिपेयर करते हैं इवनिंग में। Give an account of the ways of earning livelihood in rural areas. Rural areas में जीविका कमाने का क्या तरीके हैं? Various ways of earning livelihood in rural areas. Farm and non farm activities होती है। फार्म एक्टिविटीज़ में क्या क्या होता है? प्रिपेयरिंग द लैंड, लैंड तैयार करना, सोइंग, बीज बोना, वीडिंग, अनवांटेड प्लांट्स उखाड़ना, हार्वेस्टिंग, फसल काटना। Farmer depend on nature for growth of crops. Crops की ग्रोथ के लिए फार्मर नेचर पर डिपेंड करते हैं कि कब बारिश आएगी। Hence life revolves around certain season. इसलिए पूरी ज़िंदगी सीजन पे डिपेंड करती है। Different crops are raised in different region. अलग अलग रीजन में अलग अलग क्रॉप्स उगाई जाती हैं। रेज का मतलब है उगाना, grown. However there are similarities in their situation and problem they face. लेकिन उनकी जो प्रॉब्लम्स होती हैं उसमें काफ़ी सारी समानताएं हैं, उनकी सिचुएशन में भी, प्रॉब्लम्स में भी। Some people work as labourers on the farm land. कुछ लोग तो फार्म लैंड पे मजदूर के रूप में काम करते हैं एंड अर्न देयर लिविंग और जीविका कमाते हैं। Other ways of livelihood are fishing, crafts. और दूसरे लाइवलीहुड के तरीके होते हैं फिशिंग करना या क्राफ्ट करना। Aruna and Parivelan represent the fishing community. Aruna और पारीवेलन जो उसका हस्बैंड है वो फिशिंग कम्युनिटी को रिप्रेजेंट करते हैं कि हाँ ये किस तरीके से वहाँ पर काम किया जाता है। आई होप कि आपको लेसन समझ में आ गया होगा। Please do subscribe the lesson, make comment in the comment box and also share the video.